जब घर में कोई सब्जी ना हो और समझ में ना आए कि आज क्या बनाएं तो आप इस काले चने की सब्जी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके घर में सबको बहुत पसंद आएगी।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है kala chana आधा कप, आधा कप यानी करीब 100 ग्राम के बराबर है ये। और इसे सबसे पहले हमें भिगोना है। तो मैं कैसे भिगोती हूँ आज मैं आपको अपना तरीका शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले चना ले लेंगे किसी भी बड़े बर्तन में, इसे अच्छे से बिन लेंगे, इसमें कोई कूड़ा वगैरह ना हो। उसके बाद इसे अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद काफ़ी सारा पानी इसके अंदर डाल देंगे। पानी ज़्यादा हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं, कम नहीं होना चाहिए। अब इसके अंदर एक चीज़ मैं डालती हूँ, जब भी इसे मैं फूलने के लिए रखती हूँ तो इसके अंदर मैं डालती हूँ खाने वाला सोडा। एक टीस्पून के करीब इसमें खाने वाला सोडा डाल देंगे। क्यों मैं डालती हूँ ऐसा, इसलिए करते हैं, इससे जो चना है बहुत अच्छे से फूलता है। जब आप इसे बॉईल करेंगे तो बहुत अच्छे से गलेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे पकाने में। तो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इससे। एक टीस्पून सोडा मिक्स करने के बाद आपको चने को अच्छे से मिला देना है। कई बार क्या होता है कि चने कहीं से कच्चे रह जाते हैं, कहीं से फूल जाते हैं, तो अच्छे से मिलाना ज़रूरी है। रात भर इसे भीगने के लिए छोड़ दीजिएगा। सुबह मैंने क्या किया, इसे बॉईल कर लिया है। जो सोडे वाला पानी था वो निकाल के दूसरा पानी इसमें डाला है। नमक डाल के चनों को उबाल लिया है। छः सात सीटी लगा के मैंने अच्छे से उबाला है। चना बिल्कुल गल जाना चाहिए क्योंकि अब इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना पड़ेगा, ऑलरेडी काफ़ी अच्छे से। अब एक मिक्सी का जार लेंगे, इसके अंदर पाँच से छः लहसुन की कलियां ऐड करेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है, साथ ही दो हरी मिर्च इसमें ऐड कर देंगे। अब इसके अंदर अगली चीज़ जो मैं डाल रही हूँ, दो चम्मच भर के इसमें मैं ये उबला हुआ kala chana ऐड कर रही हूँ। दो टमाटर ऐड कर देंगे। अभी टमाटर बहुत महंगे चल रहे हैं तो मैंने दो छोटे साइज़ के टमाटर इसमें ऐड किए हैं। इसे ग्राइंड कर लेंगे, इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने गाढ़ा सा पेस्ट तैयार कर लिया है। कुछ इस तरह का पेस्ट आपको तैयार करना है, पानी डालने की ज़रूरत। अब गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे, इसके अंदर चार से पाँच टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं जो खाना बनाने में यूज़ करते हैं। अब तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके अंदर दो तेज पत्ता ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और यहाँ पे मैं चुटकी भर हींग इसके अंदर ऐड कर रही हूँ क्योंकि जो चना होता है बहुत ज़्यादा गैस बनाता है, तो इसमें हींग डालना बहुत ज़रूरी है।
सारी चीज़ों को हल्का सा फ्राई होने देंगे और जैसे ये फ्राई हो जाए, अब हमने जो पेस्ट तैयार करके रखा था वो पेस्ट हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब इस पेस्ट को हमें अच्छे से पकाना है, इसकी भुनाई करनी है। जो मिक्सी के जार में लगा हुआ है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो भी निकाल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करने वाले हैं कोई भी चीज़। तो जो मिक्सी के जार में लगा था वो भी मैंने निकाल लिया है, वो भी इसके अंदर डाल दिया है। अब इस मसाले की हमें अच्छे से भुनाई करनी है, साथ ही इसके अंदर मसाले भी डालने हैं। तो चलिए मसाले भी डाल देते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं ऐड करेंगे, जो चने की सब्ज़ी होती है थोड़े से डार्क कलर की अच्छी लगती है देखने में। तो हाफ़ टी स्पून मैंने ये हल्दी डाल दी है। अब इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। नमक का ध्यान रखिएगा, नमक हमने चने उबालते टाइम भी ऐड किया था, इसलिए नमक आपको बहुत ध्यान से ऐड करना है। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च ऐड कर देंगे, हाफ़ टी स्पून देगी मिर्च ऐड करेंगे, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ ही एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर। अब इन सारे मसालों की हमें भुनाई करनी है। जितने अच्छे से आप भुनाई करेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा सब्जी में। तो बहुत लोग क्या गलती करते हैं, भुनाई अच्छे से नहीं करते हैं, जिससे ना तो सब्जी का कलर आता है ना ही टेस्ट आता है। भुनाई करते करते आप देख सकते हैं ऊपर से तेल नज़र आने लगा है मसाले के ऊपर। अब इसके अंदर जो अगली चीज़ मैं ऐड कर रही हूँ वो है गरम मसाला, हाफ टी स्पून। बहुत ज़्यादा मैं गरम मसाले का यूज़ नहीं करूँगी, गर्मी का टाइम है, एसिडिटी हो जाती है बहुत ज़्यादा हम अगर गरम मसाला यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से भुनाई कर लेंगे हम मसाले की। अब इसके अंदर मैंने एक छोटी प्याज ली थी, उसका पेस्ट बना लिया है, वो पेस्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो अब इस जो प्याज का पेस्ट है इसकी भी हमें भुनाई करनी है। आप चाहे तो मेरी तरह बाद में भी प्याज डाल सकते हैं या फिर बारीक काट के स्टार्टिंग में जब हमने तेज़ पत्ता और जीरा डाला था तब भी आप प्याज को फ्राई कर सकते हैं। दोनों तरीके से आप बना। अब हमें प्याज की भी भुनाई करनी है मसालों के साथ और धीरे-धीरे आप देख रहे हैं ऊपर तेल नज़र आने लगा है और प्याज भी हमारा भुन गया है। एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए यहाँ पे दो चम्मच मैं किचन किंग मसाला ऐड कर रही हूँ। इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर ये नहीं है आपके पास तो आप इसमें सब्जी मसाला या फिर छोले मसाला या फिर चिकन मसाला, मटन मसाला कुछ भी ऐड कर सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा एक्स्ट्रा टेस्ट आता है इस सब्जी। मसालों को फिर से भून लेंगे ताकि जितनी भी चीज़ें डाली हैं वो अच्छे से पक जाएं। और जैसे इसमें साइड से आपको तेल नज़र आने लगे, इसका मतलब बहुत अच्छे से हमारा मसाला पक गया है। अब इसके अंदर जो चना हमने उबाल के रखा था वो ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने सारा पानी ऐड कर दिया है, आप चाहे तो इसमें से पानी बचा सकते हैं अगर आपको गाढ़ी ग्रेवी के चने की सब्ज़ी चाहिए। मुझे यहाँ पे थोड़ी मीडियम चाहिए, बहुत पतली भी ना हो, बहुत गाढ़ी भी ना हो, ताकि हम चावल से भी इसे आसानी से खा सकें। अगर आपको पानी कम डालना है तो बचा लीजिएगा, पानी पूरा मत डालिएगा। तो यहाँ पे हमने चना डाल दिया है। अब इसे ढक के हमें पाँच से सात मिनट पकाना है, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। ये देखिए हमने पका लिया है चने को, ऑलरेडी उबले हुए थे काफ़ी अच्छे से, तो गलाने की चिंता नहीं है। यहाँ पे अब इसके अंदर जो अगली चीज़ मैं ऐड करने वाली हूँ वो बहुत ही लाजवाब टेस्ट देती है, वो है कसूरी मेथी। काले चने की सब्ज़ी में कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत ही लाजवाब टेस्ट देता है। तो यहाँ पे हमारी सब्ज़ी रेडी है, पर अभी कंप्लीट नहीं हुई है क्योंकि इसमें एक तड़का लगाना बाकी है। तो यहाँ पे एक पैन में मैंने ले लिया है एक चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गरम करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे चुटकी भर हींग। हींग हमने ऑलरेडी डाली हुई है। अब यहाँ पे जो हींग मैं डाल रही हूँ उससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी इसके अंदर, और साथ ही ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी हुई। जैसे मैंने बताया कि चना जो होता है बहुत ज़्यादा गैस बनाता है, तो हींग हम थोड़ी ज़्यादा इसमें इस्तेमाल करेंगे। मैंने एक चुटकी हींग डाल दी है, गैस बंद करेंगे। आधा चम्मच देगी मिर्च डालेंगे, आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, और ऊपर से इसका तड़का लगा देंगे। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार कलर आता है इस तरीके से करने से। कोई भी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी, जो रेस्टोरेंट वाले होते हैं सेम इसी तरीके से करते हैं, तभी उनकी सब्ज़ी का जो कलर है बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे हमारी सब्ज़ी रेडी है। अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। अगर आपको हल्की सी खटास पसंद है तो इसमें हल्का सा अमचूर भी आप ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बट मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार, सिंपल, आसान और बहुत ही टेस्टी चने की सब्ज़ी रेडी हो गई है। एक बार इस तरीके से आप बनाकर देखिएगा, खाकर देखिएगा और फिर लिख के बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी और सबने तारीफ़ की कि नहीं। और ये वीडियो आप कहाँ से, कौन से शहर से देख रहे हैं ये भी लिख के ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की और भी नई नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। Till then good bye.